हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं जीके के top 2100 plus most important question answer का Part-19 वीडियो, जिसमें हम लोग 100 क्वेश्चंस को देखेंगे। ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा। ठीक है, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो देखिए, लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या 552 हो सकती है, 552। लेकिन वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की संख्या 545 है, लेकिन अधिकतम 552 हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1803, पंचशील समझौता पर भारत व चीन ने कब हस्ताक्षर किए थे? तो पंचशील समझौता जो है यह उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुआ था। ठीक है, पंचशील समझौता पर भारत व चीन ने कब हस्ताक्षर किए थे? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत चीन युद्ध कब हुआ था? तो भारत चीन युद्ध हुआ था वर्ष उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1805, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए, विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। ठीक है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? Ascorbic acid. और विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है, स्कर्वी नामक रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सिरका में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, एसिटिक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1807, किस रक्त समूह को सर्वग्राह्यता यानी यूनिवर्सल रिसिप्टर रक्त समूह कहते हैं? यानी कि, अ, कौन सा रक्त समूह वाला व्यक्ति जो है किसी भी, अ, दूसरे रक्त समूह वाले व्यक्ति से रक्त ले सकता है? तो वह है रक्त समूह ए बी वाला। ठीक है, ब्लड ग्रुप ए बी वाला व्यक्ति जो है यह किसी भी दूसरे ब्लड ग्रुप वाले व्यक्ति से रक्त ले सकता है। और यूनिवर्सल डोनर किसे कहा जाता है? अ, यानी कौन सा, अ, रक्त समूह वाला व्यक्ति जो है किसी भी दूसरे व्यक्ति को रक्त दे सकता है? तो वह है ओ रक्त ग्रुप वाला। ठीक है, ब्लड ग्रुप ओ वाला जो है यह किसी दूसरे, अ, ग्रुप वाले व्यक्ति को ब्लड दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त क्षीणता रोग किसकी कमी से होता है? तो रक्त क्षीणता यानी एनीमिया रोग या लोहा की कमी के कारण होता है, आयरन की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1809, किसी वस्तु का भार शून्य कहाँ होता है? तो किसी वस्तु का भार शून्य होता है पृथ्वी के केंद्र पर। अगला प्रश्न है, चागोस द्वीप समूह कहाँ अवस्थित है? तो चागोस द्वीप समूह जो है यह हिंद महासागर में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1811, सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी का विख्यात प्लासी का युद्ध वर्तमान भारत के किस शहर में लड़ा गया था? तो देखिए, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो यह सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लड़ा गया था। तो प्लासी का युद्ध कहाँ, यह मैदान कहाँ स्थित है? प्लासी का युद्ध जहाँ पर हुआ था यह कहाँ स्थित है? तो यह पश्चिम बंगाल में स्थित है। ठीक है, प्लासी जो है यह पश्चिम बंगाल में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण सैंडविच खाई अवस्थित है। तो दक्षिण सैंडविच खाई यह अटलांटिक महासागर में स्थित है, अटलांटिक महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा का किला किस मुगल सम्राट ने बनवाया था? तो आगरा के किला इसे अकबर ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1814, अभ्रक उत्पादक केंद्र कोडरमा स्थित है। तो कोडरमा यह किस लिए प्रसिद्ध है? तो यह अभ्रक उत्पादक के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तो यह कहाँ स्थित है? कोडरमा, यह झारखंड राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे व्यस्तम व्यापारिक नदी कौन सी है? तो विश्व की सबसे व्यस्तम व्यापारिक नदी है राइन नदी। राइन नदी जो है, जो कि यूरोप महादेश में बहती है, यह विश्व की सबसे व्यापारिक नदी है, व्यस्तम व्यापारिक नदी है, ठीक है, राइन नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? तो यह कहे थे बाल गंगाधर तिलक ने, ठीक है। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह कहा था बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1817, हमारी पृथ्वी की अपनी आकाश गंगा है जिसे कहते हैं। तो हमारी पृथ्वी की एक अपनी आकाश गंगा है, अपनी गैलेक्सी है, जिसे दुग्ध मेखला कहते हैं या मिल्की वे कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1818, सत्य के प्रयोग आ, या माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ किसकी आत्मकथा है? तो यह पुस्तक का नाम है सत्य के प्रयोग, ठीक है। पुस्तक का नाम सत्य के प्रयोग, इंग्लिश में माई एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ, यह किसकी आत्मकथा है? तो यह आत्मकथा है महात्मा गांधी जी का, ठीक है। माई एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ यह किसकी आत्मकथा है? महात्मा गांधी जी का आत्मकथा है यह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी का क्रिकेट विश्व कप जीतने वाली भारतीय क्रिकेट टीम की कप्तानी किसने की थी? तो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी का क्रिकेट विश्व कप जीतने वाली भारतीय क्रिकेट टीम की कप्तानी कपिल देव ने की थी, कपिल देव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1820, कौन से मानव अंग के क्षतिग्रस्त हो जाने या ठीक से काम न करने की स्थिति में रोग रोगी को डायलिसिस की सलाह दी जाती है? तो देखिए डायलिसिस जो है यह की जाती है गुर्दे की खराबी में, ठीक है। किडनी जब खराब हो जाता है, मानव अंग या किडनी के क्षतिग्रस्त हो जाने या ठीक से काम न करने की स्थिति में रोगी को डायलिसिस की सलाह दी जाती है, डायलिसिस करवानी पड़ती है। डायलिसिस किसमें? किडनी की खराबी में, ठीक है, किडनी खराब हो जाने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र और महासागरों जैसे दो बड़े जलाशयों को जोड़ने वाले पानी के एक संकीर्ण मार्ग को क्या कहा जाता है? तो इसे जल डमरू मध्य कहा जाता है, इंग्लिश में स्ट्रेट इसे कहा जाता है, ठीक है। समुद्र और महासागरों जैसे दो बड़ा जलाशयों को जोड़ने वाले पानी के एक संकीर्ण मार्ग को जल डमरू मध्य कहा जाता है, जल डमरू मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा किस राष्ट्रीय आंदोलन में दिया था? तो महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा भारत छोड़ो आंदोलन में दिए थे, ठीक है। करो या मरो के नारा जो है इसे, इस नारे को महात्मा गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन के समय दिया था। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो ये वर्ष उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन का एक अन्य नाम क्या है? तो इसे अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, अगस्त क्रांति के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोसी नदी का प्राचीन नाम क्या है? तो कोसी नदी का प्राचीन नाम है कौशिकी नदी, ठीक है। कोसी नदी का प्राचीन नाम कौशिकी नदी है। देखिए कोसी नदी को जो है बिहार का शोक भी कहा जाता है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है, तो वह कोसी नदी को कहा जाता है। और बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है, तो वह दा, दामोदर नदी को कहा जाता है, ठीक है। बंगाल का शोक दामोदर नदी को और बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है। कोसी नदी का प्राचीन नाम क्या है? तो इसका प्राचीन नाम है कौशिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1824, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई? तो देखिए आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत अठारह सौ छियानवे ईस्वी में एथेंस से हुई थी। तो यूनान में स्थित है एथेंस, ठीक है। तो एथेंस अठारह सौ छियानवे ईस्वी में एथेंस से हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम वर्ष उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा के रचयिता कौन है? तो प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा के रचयिता हैं श्यामलाल गुप्त पार्षद। अगला प्रश्न है, अनब्रेकेबल किसकी आत्मकथा है? तो अनब्रेकेबल यह आत्मकथा है मैरी कॉम की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिफ्ट घाटी का निर्माण होता है, तो रिफ्ट घाटी का निर्माण भ्रंशन से होता है, भ्रंशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? तो भारतीय नागरिकता अधिनियम वर्ष 1955 ईस्वी में पारित किया गया था। अगला प्रश्न है, किसने महाबलीपुरम के भव्य रथ गुफा मंदिरों का निर्माण करवाया था? तो महाबलीपुरम जो कि तमिलनाडु में स्थित है, तो महाबलीपुरम के भव्य रथ गुफा मंदिरों का निर्माण नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया था, नरसिंह वर्मन प्रथम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके शासन में कैप्टन हॉकिंस और सर थॉमस रो ने भारत का दौरा किया था? तो कैप्टन हॉकिंस और सर थॉमस रो ने जहांगीर के काल में भारत का दौरा किया था। अगला प्रश्न है, श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो श्रीलंका देश की सबसे ऊंची चोटी है पिदुरु पिदुरु थाला गाला, ठीक है। पिदुरी थाला गाला जो है यह श्रीलंका की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1833, किस संविधान किस संविधान संशोधन के तहत 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है? तो इसका राइट आंसर है छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जो है 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है? तो पंचायती राज से संबंधित है ग्यारहवीं अनुसूची, ठीक है। ग्यारहवीं अनुसूची जो है यह पंचायती राज से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1835, पुर्तगाली खोजकर्ता वास्को डिगामा की मृत्यु 1524 ईस्वी में कहाँ हुई थी? देखिए वास्को डिगामा जो थे इन्होंने भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी। तो ये जो है इनकी मृत्यु 1524 ईस्वी में केरल के कोच्चि में हो गई थी। केरल के कोच्चि में हुई थी इनकी मृत्यु, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नक्षत्र मंडल को सप्तऋषि कहा जाता है? तो सप्तऋषि कहा जाता है अरसा मेजर को, ठीक है। अरसा मेजर जो है इसे सप्तऋषि के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1837, पृथ्वी पर ऋतुओं का परिवर्तन किस कारण होता है? तो पृथ्वी पर ऋतुओं का परिवर्तन परिक्रमण के कारण होता है। पृथ्वी के परिक्रमण के कारण जो है ऋतुओं का परिवर्तन होता है। और दिन रात क्यों होता है? तो दिन रात होता है घूर्णन गति के कारण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीजल इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो डीजल इंजन का आविष्कार रुडोल्फ डीजल ने किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की चित्रकारियां किसकी कहानियों को दर्शाती है? तो देखिए अजंता की चित्रकारियां जो है ये जातक कथाओं की कहानियों को दर्शाती है, ठीक है। जातक कहानियों की, जातक क्या है, जातक कथाएं क्या है? तो इसमें जो है जातक कथाओं में भगवान बुद्ध के पुनर्जन्मों की कथाओं का वर्णन किया गया है इस पुस्तक में, ठीक है। जातक ग्रंथ में जो है जातक कथाओं में भगवान बुद्ध के पुनर्जन्म सॉरी पूर्व जन्मों की कथाओं का वर्णन किया गया है इसमें। और अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो अजंता की गुफाएं जो हैं ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1840, भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र में विख्यात थे? देखिए उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जो थे ये सहनाई वादक थे, ठीक है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र में विख्यात थे? तो ये सहनाई वाद्य यंत्र में विख्यात थे, सहनाई बजाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? देखिए वेदों की संख्या कितनी है? तो कुल चार वेद हैं, ठीक है। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। इनमें सबसे प्राचीन वेद है, सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, ठीक है। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। और सबसे नवीन वेद कौन सा है, सबसे बाद का वेद कौन सा है? तो वह है अथर्ववेद। अथर्ववेद में जो है जादू टोना आदि का उल्लेख किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर को जो है नोबेल पुरस्कार वर्ष 1913 ईस्वी में प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1844, किस हड़प्पा कालीन स्थल से जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है? तो जुते हुए खेत का साक्ष्य कालीबंगा से मिला है, ठीक है। कालीबंगा जो कि वर्तमान में राजस्थान में स्थित है, तो यहाँ से जो है कालीबंगा से जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी औसत वयस्क व्यक्ति के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा कितनी है? तो देखिए किसी भी औसत वयस्क व्यक्ति के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक होती है, ठीक है। इसे श्रव्य ध्वनि कहते हैं, श्रव्य तरंगे कहते हैं, ऑडिबल वेव्स होते हैं जो कि 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच होती है। इसे जो है हमारी कान सुन सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1846, तैराक को पानी में तैरने के लिए कौन सा बल मदद करता है? तो तैराक को पानी में तैरने के लिए उत्प्लावक बल मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1932 ईस्वी में अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसने की? तो वर्ष 1932 ईस्वी में अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना महात्मा गांधी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1848, अमृतसर शहर की स्थापना किसने की? तो अमृतसर शहर जो कि पंजाब में स्थित है, इसकी स्थापना गुरु रामदास ने की थी। अगला प्रश्न है, नमक सत्याग्रह कब हुआ? तो नमक सत्याग्रह वर्ष 1930 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1850, वायु में नाइट्रोजन कितना प्रतिशत है? तो वायु में नाइट्रोजन 78% है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है। तो भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना या दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को जोड़ती है। ठीक है, भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किसको जोड़ती है? दिल्ली से मुंबई, मुंबई से चेन्नई, चेन्नई से कोलकाता को जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का फिरोजाबाद शहर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो उत्तर प्रदेश का फिरोजाबाद शहर यह कांच उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, कांच उद्योग के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगातार दो जनगणनाओं के बीच कितने वर्ष का अंतराल होता है? तो लगातार दो जनगणनाओं के बीच 10 वर्षों का अंतराल होता है, 10 वर्ष का अंतराल होता है। ठीक है, पहली बार जनगणना कब करवाया गया था? तो पहली बार जनगणना जो है 1872 ईस्वी में करवाया गया था। और नियमित जनगणना की शुरुआत कब से हुई है? तो 1881 ईस्वी से जो है भारत में नियमित नियमित जनगणना की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1854, पाक जलडमरू मध्य किसके बीच स्थित है? तो पाक जलडमरू मध्य भारत और श्रीलंका के बीच स्थित है। अगला प्रश्न है, बॉक्साइट किसका अयस्क है? तो बॉक्साइट यह एल्युमिनियम का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूक्लिक अम्ल की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो न्यूक्लिक अम्ल की खोज सबसे पहले फ्रेडरिक मिशर ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तपेदिक किसके कारण होता है? तो तपेदिक जिसे इंग्लिश में ट्यूबरक्लोसिस कहते हैं, तो ट्यूबरक्लोसिस या टीबी बीमारी जो है, टीबी बीमारी या किसके कारण होता है? तो यह बैक्टीरिया के कारण होता है, जीवाणु के कारण होता है यह रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1858, किस वर्ष में राष्ट्रीय किसान आयोग की स्थापना की गई थी? तो राष्ट्रीय किसान आयोग की स्थापना वर्ष 2004 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमआरआई मशीन में किस तरंग का उपयोग किया जाता है? तो एमआरआई, एमआरआई मशीन में जो है चुंबकीय तरंग का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1860, फर्मी मात्रक है, फर्मी किसका मात्रक है? तो यह लंबाई का मात्रक है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष सर सीवी रमन को रमन प्रभाव के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो देखिए सर सीवी रमन जो थे इन्हें भौतिकी के क्षेत्र में रमन प्रभाव के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। कब? 1930 ईस्वी में दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीजी का फुल फॉर्म क्या है? तो आ, सबसे पहले तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि बीसीजी जो है, बीसीजी का टीका या किस रोग के अगेंस्ट लगाया जाता है, किस रोग के विरुद्ध दिया जाता है यह टीका। तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो बीसीजी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है बैसिलस कैलमेट ग्यूएरिन, ठीक है। बीसीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? Bacillus Calmette Guerin. Next question है क्वेश्चन नंबर 1863, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा प्राचीन शहर अपने बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध था? तो वह स्थान है लोथल। लोथल जो है यह सिंधु घाटी सभ्यता का एक स्थल है और यह अपने यह शहर बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध था, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह स्थल था लोथल, जो था बंदरगाह स्थल था। लोथल वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? तो यह गुजरात राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में विश्वविख्यात शैल चित्रकला स्थल कहाँ स्थित है? तो भारत में विश्वविख्यात शैल चित्रकला स्थल यह भीमबेटका में स्थित है, भीमबेटका में, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर स्वामी का जन्म स्थान है। तो महावीर स्वामी जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म कुंडग्राम में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से कौन सा रोग हो जाता है? तो माना मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से, मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1867, कौन सा ऊतक पौधों में जल एवं खनिज लवण के परिवहन का कार्य करता है? तो जल एवं खनिज लवण के परिवहन का कार्य जाइलम ऊतक करता है। अगला प्रश्न है, लोनार झील कहाँ स्थित है? तो लोनार झील स्थित है महाराष्ट्र राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1869, सामान्यतः किस पोषक तत्व की कमी के कारण घेंघा रोग हो जाता है? घेंघा रोग जिसे इंग्लिश में गोइटर कहते हैं, तो गोइटर डिजीज जो है घेंघा रोग या आयोडीन की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की 10वीं अनुसूची के तहत लोकसभा के किसी भी सदस्य की अयोग्यता से संबंधित किसी भी मुद्दे पर अंतिम निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो देखिए 10वीं अनुसूची के तहत जो है लोकसभा की लोकसभा के किसी भी सदस्य की अयोग्यता से संबंधित किसी भी मुद्दे पर अंतिम निर्णय लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध की माता का नाम क्या था? तो महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध की माता का नाम महामाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य अथवा चाणक्य किस सम्राट के प्रधानमंत्री थे? तो कौटिल्य या कौटिल्य अथवा चाणक्य एक ही नाम है दोनों का, ठीक है। कौटिल्य अथवा चाणक्य जो है आ, आ, इनका ये जो थे आ, किसके प्रधानमंत्री थे? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे, ठीक है। कौटिल्य अथवा चाणक्य किसके दरबार में रहते थे? तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में थे, ठीक है, प्रधानमंत्री थे चंद्रगुप्त मौर्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबरनामा के कितने खंड हैं? तो अकबरनामा के कुल 3 खंड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक कौन है? तो अभिज्ञान शकुंतलम के लेखक है कालिदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस का मुख्यालय नागपुर में स्थित है, महाराष्ट्र में। अगला प्रश्न है, वेन गंगा किसकी सहायक नदी है? तो वेन गंगा सहायक नदी है गोदावरी की। गोदावरी को जो है वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। गोदावरी नदी यह दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है और इसे वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है। तो वेन गंगा गोदावरी की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थाइमोसिन नामक पेप्टाइड हार्मोन का स्राव कहाँ से होता है? तो थाइमोसिन नामक पेप्टाइड हार्मोन का स्राव जो है यह थाइमस ग्रंथि से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1878, किताब उल हिंद के लेखक कौन है? तो किताब उल हिंद के लेखक अल बरूनी है, ठीक है, अल बरूनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका गुफाओं की खोज किसने की थी? तो भीमबेटका गुफाएं ये कहाँ स्थित है? तो ये एमपी में स्थित है, महा मध्य प्रदेश में। तो भीमबेटका गुफाओं की खोज डॉक्टर वी एस वा, वाकनकर ने की थी, ठीक है, डॉक्टर वी एस वाकनकर ने की थी भीमबेटका गुफाओं की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपिलधारा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो देखिए कपिल कपिलधारा जलप्रपात यह मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है, नर्मदा नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर के सबसे महान शासक कृष्णदेव राय किस राजवंश से संबंधित है? देखिए विजयनगर के सबसे महान शासक हुए कृष्णदेव राय, ठीक है, तो कृष्णदेव राय ये तुलु राजवंश से संबंधित है, तुलु राजवंश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1882, हमारे सौर मंडल के किस ग्रह के पास कोई भी उपग्रह नहीं है? तो हमारे सौर मंडल के बुध, बुध और शुक्र ग्रह, बुध और शुक्र ऐसे दो ग्रह हैं जिनके पास कोई भी उपग्रह नहीं है, इनका अपना कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा, जिसे सुंदरवन डेल्टा के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के भाग फोर क में, भारतीय संविधान के भाग फोर क में कितने मौलिक कर्तव्य उल्लिखित हैं? तो भारतीय संविधान के भाग फोर क में मौलिक कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है, ठीक है। भारतीय संविधान के भाग फोर क में आ, कुल ग्यारह मौलिक कर्तव्य उल्लिखित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1885, एशिया के बाद विश्व की दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो वह है एशिया महाद्वीप। और इसके बाद जो है विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है अफ्रीका महाद्वीप। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो वह है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पना किस राज्य की पारंपरिक लोक कला है? तो अल्पना जो है यह पश्चिम बंगाल की पारंपरिक लोक कला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1887, वास्को डिगामा कहाँ का यात्री था? देखिए वास्को डिगामा जो था यह भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी। यह कहाँ का यात्री था? तो यह पुर्तगाल का यात्री था। ठीक है, वास्को डिगामा पहली बार भारत कब आया था? तो यह पहली बार भारत चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। ठीक है, चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में जो है वास्को डिगामा भारत आया था और इसी ने भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी। और यह कहाँ का यात्री था? तो यह पुर्तगाल का यात्री था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई है? तो भारतीय संविधान में छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई है। अगला प्रश्न है, बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र कब बना? तो बांग्लादेश जो है यह एक स्वतंत्र राष्ट्र उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में बना था, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। ठीक है, बांग्लादेश पहले जो था पाकिस्तान का पार्ट था, तो बांग्लादेश जो है एक स्वतंत्र राष्ट्र कब बना? उन्नीस सौ इकहत्तर इकहत्तर ईस्वी में जो है एक स्वतंत्र राष्ट्र बना था बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्वतंत्रता के बाद कौन सा भारतीय गवर्नर जनरल बना? तो भारतीय स्वतंत्रता के बाद भारतीय गवर्नर जनरल बने थे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। ठीक है, यानी स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन हुए? तो वह हुए चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। और अगर क्वेश्चन ऐसे पूछा जाए कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन हुए, तो वह थे लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन जो है ये स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल हुए। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। और क्वेश्चन रहे स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन हुए, तो वह हुए चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1891, राजा राम मोहन राय ने किस सामाजिक बुराई को खत्म करने के लिए संघर्ष किया था? तो देखिए राजा राम मोहन राय जो थे इन्हें आधुनिक भारत का ये कहा जाता है, इन्हें आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है। ठीक है, राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का जनक भी कहा जाता है। और इन्हें जो है सामाजिक बुराई, किस सामाजिक बुराई? सती प्रथा की बुराई के लिए जो है सती प्रथा के उन्मूलन के लिए इन्हें जाना जाता है। राजा राम मोहन राय, इन्होंने सती प्रथा के उन्मूलन के लिए जो है इसे समाप्त करने के लिए संघर्ष किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 1892, मगध राज्य की प्राचीनतम राजधानी कौन सी थी? तो मगध राज्य की प्राचीनतम राजधानी थी राजगृह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वालामुखी के मुख को क्या कहते हैं? तो ज्वालामुखी के मुख को क्रेटर कहा जाता है। अगला प्रश्न है, बिंदु जहां भूकंप की उत्पत्ति होती है कहलाता है, तो वह बिंदु भूकंप केंद्र कहलाता है। ठीक है, वह बिंदु जहां पर भूकंप की उत्पत्ति उत्पत्ति होती है या उसे भूकंप केंद्र कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन को लघु संविधान भी कहा जाता है? तो लघु संविधान कहा जाता है बयालीसवां संविधान संशोधन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारतीय महिला थी कल्पना चावला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कंदरिया महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो प्रसिद्ध कंदरिया महादेव मंदिर मध्य प्रदेश के खजुराहो में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लेइंग इट माई वे आत्मकथा के लेखक कौन है? तो पुस्तक प्लेइंग इट माई वे के लेखक हैं सचिन तेंदुलकर। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, क्वेश्चन नंबर 1900, स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री थे राजकुमारी अमृता कौर। ठीक है, स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थी? राजकुमारी अमृता कौर थी।